हेलो स्टूडेंट्स, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Saurav Classes for हिस्ट्री। मैं सौरभ आप सभी का अपने इस क्लास में स्वागत करता हूं। आज मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास से एक विषय लेकर आप लोगों के सामने उपस्थित हुआ हूं। हमारा आज का विषय है मध्यकालीन भारतीय इतिहास के अध्ययन के स्रोतों के रूप में यात्रियों के वृत्तांत के महत्व पर प्रकाश डालें। तो चलिए बिना समय गवाए हम अपने इस विषय को प्रारंभ करते हैं। मध्ययुगीन इतिहास को जानने के लिए विभिन्न स्रोत उपलब्ध हैं। सातवीं शताब्दी तक भारतीय ग्रंथों में ऐतिहासिकता का अभाव था। कालक्रम वस्तु स्थिति के नितांत सत्यों के परिप्रेक्ष्य में साम्राज्य की विविध घटनाओं का वैज्ञानिक ढंग से विश्लेषणात्मक वर्णन भारत में इस्लाम धर्म के आगमन के साथ ही काल क्रमानुसार ऐतिहासिक तथ्यों का भी सूत्रपात हुआ। अभिलेखन स्रोत मध्यकालीन युग की अपेक्षा पूर्व मुस्लिम काल के लिए अधिक महत्वपूर्ण एवं मूल्यवान है। विदेशी यात्रियों के वृत्तांत भी भारतीय इतिहास को जानने के विश्वसनीय स्रोत हैं। विदेशी यात्रियों ने तटस्थ भाव एवं बौद्धिक विश्लेषणात्मक दृष्टिकोण से भारतीय समाज की सामाजिक वास्तविकता को अभिव्यक्त किया है। इस काल में कुछ ऐसे विदेशियों ने यात्रा लेख हैं जिन्होंने भारत की यात्रा की। ये उन दिनों के राजनीतिक घटनाक्रमों एवं सामाजिक सांस्कृतिक इतिहास पर प्रकाश डालते हैं। इब्न बतूता आरंभिक यात्रियों में प्रमुख है। वह मोरक्को से आया अरब उद्यमी था। उसने जीवन पर्यंत विश्व भ्रमण के उद्देश्य से 1325 ईस्वी में अपना गृह त्याग किया और उत्तरी अफ्रीका तथा अरबों के प्रायद्वीप के देशों का भ्रमण करने के बाद 1333 ईस्वी में सिंध पहुंचा।
वहाँ से चलकर वह दिल्ली पहुँचा, जहाँ मोहम्मद बिन तुगलक ने उसे संरक्षण दिया और दिल्ली का काजी नियुक्त किया। वह करीब आठ वर्षों तक इस पद पर बना रहा। इब्न बतूता ने अरबी में किताब रहला नामक अपनी यात्रा विवरण लिखा, जिसका एक भाग दिल्ली में और एक भाग मदुरा में उसके भारतीय जीवन के अपने अनुभव से संबद्ध है। उसकी पुस्तक मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के इतिहास का प्रारंभिक स्रोत है। यह उसके समय की सामाजिक, राजनीतिक दशा पर प्रकाश डालती है। किताब रहला तुगलक काल में हिंदुस्तान के लोगों के जीवन और स्थितियों पर किसी विदेशी द्वारा लिखी बहुमूल्य पुस्तक है। अब्दुल रज्जाक एक फारसी विद्वान था। वह खुरासान के सुल्तान शाहरुख का खाजी था। उसे राजदूत के रूप में विजयनगर भेजा गया 1442-1443 में। वह लगभग दो वर्षों तक वहाँ ठहरा। अब्दुल रज्जाक ने साहित्यिक पेशे में अपना समय बिताया। उससे मतलौम सादोई व मजलौम बहराई नामक ग्रंथ लिखे, जो उसके साहित्यिक योगदानों में से एक है। पहले खंड में उसने अन्य बातों के अतिरिक्त भारत पर तैमूर के आक्रमण का विवरण दिया। दूसरे खंड में वह खुरासान के सुल्तान शाहरुख से लेकर हसन मिर्जा तक के तैमूर वंशियों के इतिहास का वर्णन करता है।
इसी खंड में वह विजयनगर दरबार में जाने, वहाँ से आने और दरबार के क्रियाकलापों, सम्राट और उसके दरबारियों की व्यक्तिगत जीवन शैली तथा व्यापक तौर पर दक्कन के लोगों की सामाजिक सांस्कृतिक दशा का विस्तृत विवरण देता है। उसका यात्रा विवरण विजयनगर राज्य की सांस्कृतिक उपलब्धियों के इतिहास का एक प्राथमिक स्रोत है। कुछ अन्य यूरोपीय यात्रियों जिन्होंने मध्यकाल में भारत की यात्रा की थी, ने भी अपने यात्रा विवरण में भारत और इसके लोगों के बारे में उपयोगी जानकारी दी है। उनमें Marco Polo, Niccolo Conti, Eduardo Barbosa एवं डोमिंगो पेइस उल्लेखनीय है। मार्को पोलो वेनिस का मूल निवासी था। मार्को पोलो ने अपने विश्व भ्रमण के दौरान अंडमान द्वीप समूह का भ्रमण किया और भारत के पूर्व और पश्चिमी तटों के किनारे किनारे भ्रमण किया। अपनी यात्रा के दौरान प्राकृतिक इतिहास और समृद्ध कृषि एवं औद्योगिक उत्पादों जो भारत और यूरोप के बीच की महत्वपूर्ण वस्तुएँ बन सकते थे, से अपने को अवगत कराने का प्रयास किया। अपने यात्रा विवरण में मार्को पोलो भारतीय तटों पर हो रहे तीव्र समुद्री व्यापार और वाणिज्य के बारे में बताता है। वह आम जनता के जीवन और दशा का वर्णन करता है एवं उनकी पोशाक, आहार, आचार व्यवहार और सामाजिक रिवाजों का वर्णन करता है। वेनिस निवासी निकोली काउंटी ने मालाबार के किनारे किनारे भ्रमण किया और 1420 में दक्कन के भीतर भी आया। उसके यात्रा विवरण विजयनगर के राज दरबार की कुछ झलकियाँ देता है।
न और मोटे तौर पर दक्षिण भारत की सामाजिक आर्थिक दशा पर प्रकाश डालता है। इसी प्रकार दक्षिण भारत के बारे में 1500 से लेकर 1516 के दौरान कोचिन में पुर्तगाली अधिकारी एडवर्डो बारबोसा का वर्णन भौगोलिक और नृजातीय अध्ययन के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। एक अन्य पुर्तगाली यात्री डोमिंगो पाइस, जो 16वीं सदी के दौरान विजयनगर में था, का वर्णन भी उतना ही महत्वपूर्ण है। बहुत पहले से ही भारत पश्चिम में एक महान सोना, मसाले और कपड़े का समृद्ध देश के रूप में ज्ञात था। मध्यकाल में उत्तरी स्थल भागों से लाई गई भारतीय वस्तुओं का तत्कालीन मुख्य बाजार कॉन्स्टेंटिनोपल यूरोपीय व्यापारियों को, कॉन्स्टेंटिनोपल को हम लोग कस्तुनतुनिया भी कहते हैं हिंदी में, यूरोपीय व्यापारियों का मुख्य आकर्षक केंद्र था। उनमें मिस्र के व्यापारी पंद्रहवीं सदी के पूर्वार्ध में मिस्र के जरिए होने वाले भारतीय व्यापार पर निर्बाध एकाधिकार रखते थे। वे भारतीय और अरबी व्यापारियों जो भारतीय वस्तुओं का अरब सागर के पार मिस्र भेजते थे के सहयोग से काम करते थे। कंस्टेंटिनोपल, जिसको हम लोग कस्तुनतुनिया कहेंगे, पर तुर्की कब्जा एवं बाद में मिस्र समेत उत्तरी अफ्रीका पर ऑटोमन आधिपत्य के प्रसार के कारण भारत और यूरोप के व्यापारिक संबंधों को गहरा आघात लगा। हेनरी द नेविगेटर के नेतृत्व में पुर्तगाल पहला यूरोपीय देश था जिसने भारत के साथ सीधा व्यापार आरंभ करने का दायित्व संभाला। वास्को डिगामा द्वारा केप ऑफ गुड होप होकर भारत को जाने वाली समुद्री मार्ग की खोज के बाद एक सदी से भी अधिक समय तक पुर्तगालियों ने पूर्वी व्यापार पर एकाधिकार बनाए रखा।
इसके बाद डच, फ्रांसीसी और अंग्रेज़ व्यापारियों ने चुनौती दी। समुद्री व्यापार द्वारा भारत और यूरोप के संकर, संपर्कों के पुनः स्थापित होने के से इस उपमहाद्वीप के दरवाजे व्यापारियों, ईसाई मिशनरियों, यात्रियों और उद्यमियों के लिए खुल गए। शाही मुगलों के शासनकाल में भारत आए यूरोपियों की यूरोपियों की संख्या का मोटा मोटी अनुमान लगाना भी असंभव है। सत्रहवीं सदी में देश के बहुत बड़े भाग पर मुगल सत्ता सुदृढ़ थी, जबकि बाह्य परिधि भूभागों पर स्थानीय राजाओं का शासन था, जिनमें से अधिकांश प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से मुगल सत्ता की अधीनता स्वीकार करते थे। शाही मुगल अपने धन पराक्रम एवं रजोचित गुणों के कारण लिए विख्यात थे। वे विदेशियों के प्रति उदार भाव रखते थे और ईसाई मिशनरियों को शांतिपूर्वक अपने धर्म के प्रचार की पूर्ण स्वतंत्रता देते थे। यह कोई आश्चर्य नहीं है कि इनमें से कई यूरोपियों ने डायरी और सफरनामे, यूरोप में अपने मित्रों और सगे संबंधियों को लिखे पत्रों, सरकारी कागजात और व्यापार के बही खाते, धार्मिक एवं राजनीतिक गतिविधियों और ऐसे मिशनों के बारे में मुगल सम्राटों, उनके गवर्नरों और अन्य स्थानीय शासकों को भेजी रिपोर्ट के रूप में शाही मुगलों के देश में अपने अवलोकनों और अनुभवों का बहुमूल्य विवरण लिख छोड़ा है। उनका ऐतिहासिक महत्व लेखकों के उद्देश्य और बौद्धिक स्तर पर निर्भर करते हुए दस्तावेज़ दर दस्तावेज़ भिन्न भिन्न है। कुछ दस्तावेजों में तो केवल सड़क दर दस्तावेज़ भिन्न है। सड़क छाप, सॉरी, तो कुछ केवल सड़क छाप दस गप्पे हैं अथवा तथ्यों का सुविचरित विरूपण है, जबकि अन्य कई भारत और उसके निवासियों के प्रति लेखकों के जातीय, धार्मिक और राष्ट्रीय पूर्वाग्रहों का प्रतिनिधित्व प्रतिबिंबित करते हैं। फिर भी पूरे का एक साथ लाने पर ये विवरण अनोखी श्रेणी के प्राथमिक स्रोत हैं, जो मुगल काल के समकालीन इतिहास पर प्रकाश डालते हैं। धार्मिक और आध्यात्मिक बातों में रुचि रखने के कारण अकबर ईसाई धर्म प्रचारकों के संपर्क में आया। उसके आमंत्रण पर गोवा के पुर्तगाली अधिवास के तीन जेसुट मिशन 1580 से 1605 के बीच शाही दरबार में आए और अपने धर्म के सिद्धांत और आचारों को बताने के लिए वे वहाँ लंबे समय तक राजकीय अतिथि के रूप में रहे। अन्य लोगों के अतिरिक्त father Anthony Monserrate, father Jerome Xavier के फादर इमैनुअल पिन्होरे इन मिशन के सदस्य थे। ये जेसुट जहांगीर के दरबार में भी सम्मान और सत्कार पाते रहे। अत्यंत पूर्वाग्रह से ग्रसित होने के बावजूद उनकी रिपोर्ट मुगल काल के आधुनिक इतिहास लेखकों के लिए बहुमूल्य है। मुगल काल में भारत पहुँचने वाला पहला ज्ञात अंग्रेज फादर थॉमस स्टीवनसन था, जो गोवा में सोसाइटी ऑफ जीसस का सदस्य बन गया। राल्फ फिच फतेहपुर सिकरी और आगरा आने वाला पहला अंग्रेज व्यापारी था। कैप्टन हॉकिंस मुगल दरबार में हाजिर होने वाला पहला अंग्रेज था। जहांगीर के दरबार में हाजिर होने वाला दूसरा उल्लेखनीय अंग्रेज व्यापारी पॉल कैनिंग था, जो 1612 में आगरा पहुँचा। विलियम एडवर्ड्स मुगल सम्राट के नाम जेम्स का एक और पत्र पाया। यद्यपि जहांगीर के दरबार में पहुँचने वाले सर्वाधिक प्रसिद्ध अंग्रेज एजेंट सर टॉमस रो था, इसके अतिरिक्त सर एडवर्ड टेरी भी भारत पहुँचे थे। इन सभी विदेशियों ने तत्कालीन शासक जहांगीर के समय की सामाजिक सांस्कृतिक इतिहास के विषय में काफ़ी वर्णन किया। निष्कर्ष देखेंगे। इस प्रकार उपरोक्त अध्ययनों के आधार पर हम इस निष्कर्ष पर पहुँचते हैं कि मध्यकालीन भारतीय इतिहास को जानने के स्रोत के रूप में विदेशी यात्रियों के विवरण काफ़ी महत्वपूर्ण है। इन विदेशी व्यापारियों, उद्यमियों, ईसाई मिशनरियों आदि के भारत आगमन एवं भारत में उनके अनुभवों का वर्णन उन्होंने अपनी पुस्तकों, पत्रों, दस्तावेजों आदि में संकलित किया। यद्यपि यह वर्णन पूर्वाग्रह की भावना से भी ग्रसित थी, परंतु इसके बावजूद इसकी महत्वता कभी कम नहीं होती है। भारतीय इतिहास अर्थात मध्यकालीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए इन स्रोतों का काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका है। इस तरह से हमारा विषय यहाँ समाप्त होता है। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।